श्री शिवाय नमस्तुभ्यम दोस्तों, आप सभी लोग जानते हैं कि आज है देवउठनी एकादशी, साथ ही में है तुलसी विवाह। आप सभी लोगों को देवउठनी एकादशी और तुलसी विवाह की बहुत बहुत हार्दिक शुभकामनाएँ। और दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम आप लोगों को गन्ने के रस वाला उपाय बताएँगे, साथ ही में 108 बत्ती वाला जो विशेष उपाय है जो कि आप लोगों को इस देवउठनी एकादशी के आज के दिन करना है, वो भी हम आपको इस वीडियो में अच्छे से समझाने वाले हैं। इसलिए जो लोग इन उपाय को करना चाहते हैं या सुनना चाहते हैं वो इस वीडियो को पूरा ज़रूर देखें, आपको ये उपाय अच्छे से समझ आ जाएंगे। चलिए दोस्तों, बात करते हैं सबसे पहले उपाय के बारे में जो कि आपको इस देवउठनी एकादशी के दिन करना है, जो कि है दोस्तों गन्ने के रस वाला उपाय। अब आप सभी लोग जानते हैं कि ये जो दिन होता है देवउठनी एकादशी का दिन, इस दिन सभी जो है अपने घरों में नए गन्ने लेकर आते हैं और गन्ने की झोपड़ी बनाते हैं जिसके नीचे तुलसी जी और शालिग्राम जी को विराजित करते हैं। साथ ही में दोस्तों देवउठनी एकादशी के दिन देवों को भी यहाँ पर उठाया जाता है। अब दोस्तों यहाँ पर गन्ने के रस वाला उपाय कैसे करना है, किसको करना है, किस समय करना है, वो आप लोग सुन लीजिए। देखिए, घर की जो माताएं बहनें होंगी या घर का जो एक मुख्य सदस्य होगा उसको यह वाला उपाय करना है। देखो, गन्ने का रस अब आपको यहाँ पर कहीं पर निकलवाने की ज़रूरत नहीं है। देवउठनी एकादशी है तो गन्ने तो आपको ज़रूर मिलेंगे ही मिलेंगे। बस आपको करना यह है कि उस गन्ने से थोड़ा सा रस आपको किसी माध्यम से निकाल लेना है, किसी जुगाड़ से, या भले ही एक चम्मच ही गन्ने का रस मिल जाए ना, वो भी बहुत है। पर आप अपने ही घर में किसी जुगाड़ से क्या करें कि थोड़ा सा गन्ने का रस जो है निकाल लें, है ना, भले ही वो एक चम्मच ही क्यों ना हो। और इस गन्ने के रस को लेकर आप लोगों को जाना है कहाँ पर, सुबह सुबह प्रातःकाल देवउठनी एकादशी के दिन भगवान शिव जी के मंदिर में। कहाँ पर जाना है? भगवान शिव जी के मंदिर में। शिव जी के मंदिर में जाकर आप लोगों को मात्र जिस तरीके से आप जल से शिव जी का अभिषेक करते हैं उसी तरीके से आपको इस गन्ने के रस से शिव जी का अभिषेक करना है। एक चम्मच भी गन्ने का रस है, हम तो कहेंगे एक बूंद भी अगर इस दिन गन्ने का रस आपके हाथों द्वारा, आपके घर की माताओं बहनों के हाथों द्वारा शिव जी पर चढ़ रहा है ना, तो शिव जी बहुत ज़्यादा प्रसन्न होते हैं। तो एक बार यह गन्ने के रस वाला उपाय ज़रूर कीजिएगा, भले कितना ही गन्ने का रस मिले, पर इससे आपको शिव जी का अभिषेक अभिषेक ज़रूर करना है। फिर आप चमत्कार देखना कि आपके घर में कैसे सुख समृद्धि बढ़ती जाती है। चलिए दोस्तों, अब हम बात करते हैं अगले उपाय के बारे में जो कि सबसे बड़ा उपाय है, और ये उपाय आपको शाम के समय करना है। कब करना है? आज ही के दिन शाम के समय प्रदोष काल में, है ना, लगभग पाँच छः बजे के बाद से कभी भी रात्रि के समय तक भी आप लोग इस उपाय को कर सकते हैं। तो 108 बत्ती वाला दीपक हमने आपको पहले भी बता दिया है कि कैसे बनाना है। तीन पैंसठ बत्ती वाला जो दीपक वाला उपाय है वो थोड़ा मुश्किल है, पर अगर आप लोग 108 बत्ती वाला दीपक वाला उपाय करेंगे तो ये बहुत आसान है और इस उपाय को कोई भी आसानी से समझ कर कर सकता है, ठीक है। तो इस उपाय में क्या करना है वो आप लोग ध्यान से सुनो। देखो, ये जो 108 बत्ती वाला दीपक वाला उपाय है, इसमें आप लोग नाम से ही समझ रहे होंगे कि इसमें 108 बत्ती जो है हमें लानी पड़ेंगी, मतलब 108 बत्तियों का जो है इसमें प्रयोग होगा। कौन सी बत्तियों का प्रयोग होगा? लंबी बाती का बत्ती का प्रयोग होगा। किस चीज़ की बाती होगी? वो होगी आपकी रुई की बाती। किस चीज़ की? जो आप अपने घर में रुई रखते हो ना, जिस रुई से आप लंबी बाती बनाते हो वही लंबी बाती का साइज़ रहेगा और वही रुई रहेगी। मात्र आपको करना ये है कि 108 बत्ती वाला उपाय है तो सीधी सी बात है कि 108 आपको लंबी बत्ती बनानी पड़ेगी। कोशिश करना कि बाज़ार से बनी हुई बत्ती मत लाना, अपने ही घर में रुई लाकर उस रुई से फिर आप लोग बत्तियाँ बनाना, ठीक है। कोशिश करना कि वो 108 जो एक एक करके आप बत्तियाँ बनाएंगे वह पतली पतली बत्तियाँ बने, क्योंकि इन 108 बत्तियों की कुल मिला के आपको एक बत्ती बनानी है, तो इसीलिए वो ज़्यादा मोटी ना हो तो आप लोग हर बत्ती को थोड़ा पतला पतला बनाएं, कम कम रुई लेकर पतली पतली बत्तियाँ बना लें, ठीक है। तो इसी तरीके से पूरी 108 आप लोग बत्तियाँ बनाकर तैयार कर लें। जैसे ही आपकी पूरी 108 बत्तियाँ तैयार हो जाती हैं, इन सभी को एक साथ जमा लें और एक साथ जोड़ लें। जोड़ने के बाद हल्का सा इन्हें मोड़ लें। मोड़ने से क्या होगा, ये सभी बत्तियाँ एक दूसरे से चिपक जाएंगी। तो अब आपका क्या हो गया कि आपने बत्ती तो 108 बनाई है, पर इन 108 बत्ती की आपने एक बत्ती बना ली है जो कि अच्छी मोटी हो चुकी है, है ना। अब इस 108 बत्ती की एक बत्ती आपकी यहाँ पर तैयार हो गई है। अब आपको लेना है एक बड़े साइज़ का दिया या मीडियम साइज़ का दिया। छोटा लोगे तो वो काम ही नहीं करेगा, वो उसी समय जल जाएगा, क्योंकि बत्ती यहाँ पर मोटी हो गई है, इसमें घी भी ज़्यादा ही लगने वाला है, ठीक है। तो थोड़ा बड़ा साइज़ या मीडियम साइज़ का दिया लेना, उसके अंदर आप लोग फिर ये वाली जो बाती है ना, इसे रखना। रखने के बाद इसके अंदर क्या डालोगे, सिर्फ और सिर्फ शुद्ध देसी गाय का घी ही डालोगे, कोई और तेल नहीं डालोगे, इस बात का ध्यान रखना। उसके बाद में दोस्तों आपका यह दीपक तैयार हो जाएगा और यह दीपक आप शाम होने से पहले ही तैयार कर लें। ऐसा ना हो शाम हो उसी समय आप दीपक को तैयार करने बैठें तो फिर आपको देरी हो जाएगी। पहले से ही तैयार करके रख लें। उसके बाद में इस दिए का अपने ही घर में तिलक भी करें। ऐसा ना करें कि दीपक आप सीधा उठा कर ले जाएँ, इसे किसी एक थाली में या प्लेट में रख कर ही जो है बाहर की तरफ ले जाएँ, जहाँ पर भी आप इस दिए को रखने वाले हैं। तो यहाँ पर आपका दिया पूर्ण रूप से तैयार हो जाता है, ठीक है। दिए को अभी जलाना नहीं है, वहीं पर पहुंचकर जलाना है जहाँ पर हमें इस दिए को जलाना है। तो सबसे पहली चीज़, घर की जो माताएं बहनें हैं वो विशेष रूप से इस उपाय को करें। अगर किसी कारणवश घर में माताएं बहनें उपस्थित नहीं हैं तो फिर अपने घर में जो भी उपस्थित है वो इस उपाय को कर सकता है। करना क्या है, इस दीपक को एक थाली में या प्लेट में रख कर आपको जाना है भगवान शिव जी के मंदिर में। कहाँ पर जाना है? भगवान शिव जी के मंदिर में। शिव जी के मंदिर में जाकर क्या करना है आप लोगों को, मात्र शिव जी के पास में बैठना है। बैठने के बाद आप लोगों को क्या करना है, इस दीपक को जलाना है। अभी तो आप दीपक घर से तैयार करके लेकर आए हैं प्लेट में रखकर, अब आपको यह दीपक को मंदिर में जाना है, मंदिर में बैठना है और वहाँ पर जाकर इस दीपक को अपनी ही माचिस से जलाना है। ऐसा ना हो माचिस ले जाना भूल जाओ, अपनी माचिस से जला लेना। और वह दीपक जैसे ही अच्छे से जलने लगे, क्योंकि एकदम से तो वो जलेगा नहीं, मोटी बत्ती रहेगी, तो जैसे ही वो दीपक थोड़ा अच्छे से जलने लगे, फिर इस दीपक को अपनी प्लेट के अंदर से उठाकर भगवान शिव जी के पास में रख देना। थोड़ा दूर रखना, भगवान शिव जी को आँच नहीं लगनी चाहिए, क्योंकि बत्ती बड़ी रहेगी, छोटे दीपक तो हम पास में भी रख दें तो उसकी उतनी आँच नहीं लगती है, पर ये बड़ी बत्ती है इसलिए इसकी आँच लगेगी। थोड़ा ध्यान से आप लोग जो है इस वाले दीपक को भगवान शिव जी से थोड़ा दूर करके रखिएगा। शिव जी के सामने अपने दीपक रखा, अब कुछ समय हाथ जोड़ के प्रार्थना करो। प्रार्थना नहीं करना है, कुछ नहीं बोलना है, तो श्री शिवाय नमस्तुभ्यम का जाप करो। इस उपाय को करने के बाद कुछ बोलने की ज़रूरत नहीं है, स्वतः ही आपको सब कुछ मिलता है। भगवान शिव जी से आप जो नहीं भी मांगेंगे वो भी आपको प्रदान होगा, आपके घर में सुख समृद्धि आएगी। और इस उपाय को करने का इस दिन सबसे बड़ा लाभ हमें ये मिलता है कि अगर हमने अपने पूरे जीवन में या पूरे साल में कभी भी कोई तीर्थ का नहीं किया हो, बड़े-बड़े तीर्थ नहीं किए हो, तो हमें उन सभी तीर्थों का फल मिल जाता है इस एक उपाय को करने के बाद। ठीक है, तो करना क्या है, आप लोगों को शिव जी के मंदिर जाना है, शिव जी के मंदिर जाकर दीपक को जलाकर वहाँ पर रख देना है। रखने के बाद कुछ समय हाथ जोड़कर जो है श्री शिवाय नमस्तुभ्यम या भगवान शिव जी के किसी भी एक मंत्र का जाप करना है। ठीक है, जाप करने के बाद, प्रार्थना करने के बाद आप वापस अपने घर की ओर जा सकते हैं। अब दोस्तों, अब बहुत सारे लोगों के मन में प्रश्न होगा क्या सिर्फ शिव जी के मंदिर लेकर जाना है इस दिए को? तो यहाँ पर हम आपको बताते हैं, इस उपाय में आप कोई से भी भगवान के मंदिर में इस दीपक को लेकर जा सकते हो और वहाँ पर इस दीपक को जला सकते हो। पर बात यही है कि सिर्फ और सिर्फ देवता का ही वो है मंदिर होना चाहिए, जैसे कि शिव जी का मंदिर हो गया, राम जी का मंदिर हो गया, नारायण जी का मंदिर हो गया, मतलब कृष्ण जी का मंदिर हो गया, हनुमान जी का मंदिर हो गया, जितने भी देवता हैं सिर्फ उन्हीं के सामने ये वाला दीपक जलेगा। देवियों के सामने या माता जी के मंदिर में ये वाला दीपक भूल कर भी मत जलाना, वरना फिर उपाय काम ही नहीं करेगा। इसीलिए इस बात का आप लोगों को विशेष रूप से ध्यान रखना है। ठीक है, तो यहाँ पर आप लोगों को ये बात हम आशा करते हैं समझ में आ गई होगी। उसके बाद में दोस्तों बस यहाँ पर यह उपाय इतना ही होता है। इस दीपक को आप लोगों को किसी भी देवता वाले मंदिर में जो है आपको जलाकर आना होता है। और ये दीपक में ऐसा नहीं है कि आपको पाँच ही दीपक बनाने होते हैं, तीन बनाने होते हैं या दो बनाने होते हैं। ये 108 बत्ती की एक बत्ती बनाकर मात्र एक ही मिट्टी का दीपक शुद्ध देसी गाय के घी का तैयार होता है और इस दीपक को वहाँ पर जलाकर आया जाता है। एक तरीके से दीपदान किया जाता है। और कार्तिक के महीने में देवउठनी एकादशी के दिन किया गया दीपदान का आपको कितना बड़ा फल मिलता है, ये तो बात आप सभी लोग पहले से जानते ही होंगे। उसके बाद में दोस्तों इस एकादशी को लेकर भी आपके मन में बहुत सारे प्रश्न ज़रूर उठ रहे होंगे, जिनका जवाब भी हम आपको दे देते हैं। देखिए, एकादशी का व्रत है तो सीधी सी बात है कि एकादशी के दिन तुलसी जी को कई लोग नहीं छूते हैं, ठीक है, और छूना भी नहीं चाहिए एकादशी के दिन। और आप लोग कोशिश करें कि तुलसी जी को अपने हाथों से स्पर्श ना करें, इस बात का थोड़ा ध्यान रखिएगा।
उसके बाद में तुलसी जी को जब स्पर्श नहीं कर सकते हैं तो ना उनकी पत्तियों को तोड़ सकते हैं, ना उनकी डंडियों को तोड़ सकते हैं। तो उपाय के लिए अगर तुलसी की पत्ती उपयोग हो रही है, डंडी उपयोग हो रही है, तो आप लोग ये करें कि जहाँ पर तुलसी का पौधा रखा हुआ है ना, वहीं पर नीचे तुलसी की पत्तियाँ भी गिरती हैं, कुछ कुछ गिरती हैं, डंडियाँ भी गिरती हैं, तो आप वो ले लें, पर तुलसी को इस दिन स्पर्श मत कीजिएगा, इस बात का आप लोगों को ध्यान रखना है। और एकादशी का दिन रहेगा तो चावल का भी यहाँ पर बिल्कुल त्याग आपको करना पड़ता है कि चावल की जो भी सामग्री है वो तो आपको मतलब बनानी ही नहीं होती है, पर साथ ही में पूजन का भी यहाँ पर रहता है कि चावल हमें रखना चाहिए या नहीं रखना चाहिए। तो देखिए भगवान शिव जी के कार्यों में तो आपको चावल का इस दिन प्रयोग नहीं करना चाहिए, ठीक है। और हो सके तो मतलब अगर आपको लग रहा है कि इस जगह पर चावल बहुत ज़्यादा ज़रूरी है पूजन में, तो ही आप वो लोग इस दिन उपयोग करें, अन्यथा ना करें, ठीक है। बाकी चावल उपयोग कर सकते हैं पूजन में, वहाँ पर कोई दिक्कत वाली बात नहीं, खाने में दिक्कत वाली बात होती है, ठीक है, जो कि आप लोग ऐसा करेंगे ही नहीं। बाकी दोस्तों हमने आपको सारी जानकारी दे ही दी है। गन्ने के रस वाला और 108 यहाँ पर हमने आपको पत्ती वाला उपाय अच्छे से समझा दिया। कोई भी समस्या आती है आप हमसे सीधा कमेंट करके पूछ सकते हैं, आपको आपका जवाब मिल जाएगा। ओम नमः शिवाय, jaybholebaba, श्री शिवाय नमस्तुभ्यम।